और चाहिए, बोलो अरे बाबा, अरे बाबा, बच्चों सिम्पू, ये केस तो उलजता जा रहा है चौदा नमबर का जूता पहनने वाले को आखिर कैसे ढून दे कुछ समझ नहीं आ रहा सिम्पू सिम्पू, सारी चोरियां बेस्ट बैंक ओफ इंडिया के एटियम्स में हो रही है अपने शहर में चार बीबी आए बैंक के चार एटियम सेंटर्स है लगता है अगली चोरी वही होगी चलो सिम्पू, टाइम फॉर सम एक्शन लगता है पुलिस को चोरी के खबर लग गई है अरे, ये तो इंस्पेक्टर प्यारे लाल है सिम्पू, कुछ कड़बर है लेट्स गो ये दोनों तो बेहोश है ये बिस्केट्स किसी ने इने इनके खाने में दवा मिलाकर इने बेहोश कर दिया है ये जरूर उस चोर का ही काम होगा भूट, भूट, बचाओ, बचाओ अंदर पिना मुंडी का भूट है सिम्पू, वो रहे चोर, लेट्स कैच देम जल्दी चलाओ गाड़ी, जल्दी और ये लगा निशाना शरारती बच्चे, तो फिर मेरा प्लान चौपट करने आगया इस बार नहीं छोड़ूँगा इतना असान भी नहीं है इन्हें पकड़ना होगा सिम्पू, तुम साइकल सबालो सिम्पू, तुने अस चोड़ की आवाज सुनी? मुझे लगता है कि मैंने ये आवाज पहले भी कहीं सुनी है पर कहाँ? आज बाल-बाल बच गए उस नने जासूस ने तो मुझे फिर से पकड़ ही लिया था वो पिद्धी आपके पीछे यहां भी पड़ गया यादे एक बर पहले हमें उसी बदमाश बच्चे ने बैंक लूटते हुए पकड़ा था इस बार तो वो मेरे हाथ से बच गया अगली बार मिला तो उसकी हमेशा के लिए छुट्टी कर दूँगा बॉस आप हर बार वी बी आए बैंक में क्यूँ दर्डर्डा कर डालते हैं? शेयर में दूसरे भी तो बैंक है मत पूच छुटे, बहुत दर्द भरी कहानी है बताईए ना बॉस, सुनाए दर्द बताने से हलका हो जाता है जेल से छुटने के बाद, मैं एक आम आदमी की तरह इज़त की जिना चाता था नई जिन्दगी शुरू करने के लिए, मैं एक टैक्सी का लोन लेने बी बी आई बैंक में गया था वहाँ के मैनेजर ने मुझसे मेरा नाम, पता, पैन कार्ड, आधार कार्ड, ड्राइविं लाइसेंस और इंकम टैक्स फाइल मांगी लोन कैंसल हो गया होगा, क्यूंकि आपके पास वो सब तो हो गए नहीं यार, तू बीच में मत बोल, यह मेरी स्टोरी है, मैंने सब लकली पेपर्स का इंतजाम कर लिया था आप कितने इंटेलिजेंट है, बॉस मैनेजर को मैं अपने सारे कागजा देने ही वाला था, कि उसी वक्त पुलिस आ गई तुझे मेरी स्टोरी सुनाने की बहुत जल्दी है ना, तो चल तू ही सुना दे सारी बॉस, इसकी तरफ से मैं माफी मांगता हूँ, आगे क्या हुआ? लोन पास होने ही वाला था, कि तभी बैंक के सेक्रूटी गार्ड ने मुझे पैचान दिया उसने मैनेजर को चुगली कर दी, कि मैं वो ही चोड हूँ, जिसने उनके बैंक को लूटा था वेरी सैड, फिर क्या हुआ? मैनेजर मुझे पर आग बबूला हो गया, उसने मेरे सारे पेपर्स फार दिये मुझे बेज़त करके धके मार के बैंक से निकाल दिया मैं शराफत की जिन्दगी जीना चाता था पर इस बेरहम दुनिया ने मुझे वो मौका भी नहीं दिया बस उस दिन से मैंने गुना के रास्ते पर एक बार फिर कदम रख लिया मैंने ये कसम खाई कि जब तक मैं उस मैनेजर और उसकी बीबी आई बैंक को बरबाद नहीं कर दूँगा मैं चैन से नहीं बैठूँगा हाव इंस्पाइरिंग बॉस बॉस से कुछ सीख हक ले सेख लिया कल मैं भी आटो का लोन लेने बीबी आई बैंक जाओंगा लेकिन मेरे पास आधार कार्ड और पैन कार्ड तो है नहीं बगवास बंद करो और मेरी बात ध्यान से सुरो अब बीबी आई बैंक का आखरी एटियम रह गया है आज रात उसे लूटने के बाद मेरा मिशन पूरा हो जाएगा बीबी आई बैंक हमेशा के लिए बंद हो जाएगा कल सुरज की पहली किरन के साथ हम यहां से भाग जाएंगे थोड़ा लेट चल सकते हैं बॉस सुबह सुबह मेरी नहीं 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 खुलती है चुपकर नहीं तो बीबी आई बैंक की तरह तुझे भी खत्म कर दूँगा अधर थोड़ी आई है का कि यहां कि को देखा है इसेजिए ईसोर को उसका चहरा इतना जाना पैचाना क्यों लगा मुझे ति संपो तुमने उसेजिए ऐवास सुनी थी ना मुझे लगता है हम इसीजिएमे चुट से पहले मिल चुके हैं पर कौन हो सकता है अरे कहीं वो बैंक रॉबर जगावर तो नहीं जिसे हमने पहले भी पकड़ा था तो श्व मुझे उस बिन मुंडी वाले चोर का पता चल गया सिम्पू वो और कोई नहीं जगावर ही है वही जगावर जिसे हमने बीबी आई बैंक में रॉबरी करते हुए पकड़ा था इंस्पेक्टर प्यारे चौदा नंबर के जूते वाले चोर का नाम जगावर है उसका पता तो मालूम ही होगा आपको आजाद नगर खोली नंबर 33 पहले भी तो पकड़ाया अपने उसे जेल से छूटने के बाद वो अपने ही घर में चुपेगा ना अब सोच क्या रहो जल्दी जाओ और पकड़ो उसे पंडू इधर आप यही है जगावर का धार चलो पकड़े उसको अपने हाथ ऊपर करो यू और अंडर अरेस चलो जल्दी येस बस लगता है मैंने पुलिस को चकमा दे दिया जगावर को कोई नहीं पकड़ सकता बाइक को भी अभी फसना था अभी मजा चखाता हूं इनको पकड़ो उस बदबाश बच्चे को मेरे पैसे लेके भाग रहे पकड़ो उसे उसके जोड़े रोख अरे को आप पोचके यह जगावर से पंगा चोड़ूंगा नहीं तुझे मेरे पैसे मेरे पैसे बरबाद हो गए आप तुझे कोई नहीं बचा सकता लडगे वेल डन सिंपू सिंपू, लेट्स हाइड सैर, मिल गए अच्चूर ए पेना मुंडी वाले भूत, खुद को कानून के हवाले कर दो आप तम बच के नहीं भाग सकते हैं अरे मुँ बेहोश होगे अलाइस साहिब कैसे करेगा खुद को आपके हवाले अरे यह तो जल से भगा हुआ खतरनाक मुझरिम जगावर है बिना मुंडी का भूत बनके सबको डरा रहा अरे यह इतने सारे पैसे कहां से आए अब यह भी माइच समझाओ, लूट का माल है साहिब अरे यह थो आपको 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 पाला कि नहीं है